हेलो एब्रिवन विल्कम बैक टो माई चैनल स्रीहंट क्राफ फ्रेंड्स आज हम लेके आए हैं आप सभी के लिए बहुत ही प्यारा तोरन पट्टी का डिजाइन लेके आई हूं मैं आप सभी के लिए ये बनाना बहुत ही असान है और ये देखी ये कितना प्यारा लग रहा है और आप इसे बहुत ही जल्द बना लेंगे बहुत ही कम समय में बन जाता है इसको हमने दो कलर में बनाया है क्रीम कलर और परपल कलर में और उन हमने फोर प्लाइ लिया है आप किसी भी उन से इसे बना सकते हैं इसकी डिजाइन बहुत ही प्यारी है ये देखिए कितनी सुन्दर दीख रही है यह तो चलिए इसे बनाना सुरू करते हैं वीडियो सुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब केजिए लाइक केजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस से आपको हमारे वीडियो की हर्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले मैं ऐसे ही प्यारी प्यारी डिजाइन्स आप सभी के साथ सेयर करूंगी तो चलिए इसे बनाना सुरू करते हैं तो सबसे पहले हम क्रीम कलर का उन लेंगे उन हमारा फोर प्लाई है और मैं ये नौ प्लियों में ऐसे लपेट लिजे इसको एक बार इस तरीके से और इसमें हम बना लेंगे एक चैन यहां से यह उठाएंगे और इस धागे को ऐसे पकड़ेंगे और इसमें हम बना लेंगे एक चैन एक चैन बनाने के बाद इसी रिंग के अंदर एक सिंगल क्रोसिया बनाए कि इसी रिंग के अंदर के तीनों फंदों का मुटार लेंगे तो यहाफ डबल डॉब्ल क्रोसिया हो जाएगा अभ अधुन दोडवल करो सिए बनानी है अब हम इस लूप को थोड़ा से बढ़ा करके रहने देंगे और हम लेंगे अपना दूसरा कलर जो भी कलर आप लगाना चाहें तो मैं यहाँ पर पर्बल कलर ले रही हूं अब इसी रिंग के अंदर इस धागे को हमें जोड लेना है इसी रिंग के अंदर इस तरह के असे धागे को पकड़ेंगे और इसे हम इसी रिंग के अंदर जोड लेंगे तो ये हमने जोड लिया इसे अब जोडने के बाद एक सिंगल क्रोशी अबनाएंगे सेम यही वाला पैटन हमें रिपीट करना है फिर एक हाफ डबल क्रोसिया बनाएंगे फिर एक दो डबल क्रोसिया बना लेंगे तो यह पहला और यह दूसरा धागे को हम इसी में बुन लेंगे जिससे हमारी फिनिसिंग अच्छी आएगी यह जो धागे दिख रहा है इसको हम इसी में बुन लेंगे तो यह देखिए यह हो गया अब हम क्या करेंगे जो हमने रिंग बनाया था क्रीम कलर से तो यह जो धागा दिख रहा है आपको इस वाले धागे को पकड़ना है हमें और इस धागे को हलके हाथ से इस तरीके से खीचेंगे, तो ये इस तरीके से सरकल बन जाएगा हमारी रिंग, तो ये सरकल बन गया, अब क्या करेंगे, इस वाले लूप को पकड़ेंगे परपल कलर वाले धागे को, और यहां जो हमारा ये चार लूप दिख रहा है आपको, यहाँ जो हमने यह बनाय था, तो पहले वाला लूप फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, इस चारों लूप में हमें दो-दो डबल क्रोसिया बना लेनी है, पहले वाला लूप में बनाएंगे दो डबल क्रोसिया, हमें आठ डबल क्रोसिया बनानी है इसमें, इस त्रीम कलर वाले लूप के उपर, चारों लूप में हम दो-दो डबल क्रोसिया बना लेंगे, तो टोटल आठ डबल क्रोसिया हो जाएगा हमारा, यह हो गया, फिर नेक्स्ट वाले में बनाएंगे, बहुत ही असान डिजाइन है फ्रेंड्स, और बहुत ही प्यारा है यह डिजाइन, तो अगर डिजाइन पसंद आए, तो लाइक जरूर किजिएगा, अब यह वाला जो लूप दिख रहा है आपको, यह वाला, यहाँ जो हमारा लूप बने गई है, तो इस वाले लूप पर हमें यहाँ पर दो बना लेना है डबल क्रोसिया, तो यह दो डबल क्रोसिया हो गया हमारा, तो देखिए, यहाँ पर हमने यह एक, दो, तीन, चार, चारो लूप पर हमने दो दो डबल क्रोसिया बना लिया, अब हम यह परपल वाला धागा छोड़ेंगे, और यह वाला धागा, क्रीम कलर वाला लूप उठाएंगे, यह फंदे को ऐसे खीच लेंगे, और यहाँ से यह सारे लूप के उपर हम दो दो डबल क्रोसिया बनाएंगे, तो पहला लूप उठाएंगे हम, और डबल क्रोसिया बनाएंगे, दो दो डबल क्रोसिया सारे लूप में हमें बना लेना है, यह पहले लूप में बना लिया फिर दूसरे वाले लूप में बनाएंगे तो यहां यह जितने लूप दिख रहे हैं आपको यह सारे लूप के उपर हमें दो-दो डबल क्रोसिया बना लेना है तो चलिए इसे बना लेते हैं हम यहां तक बना लेंगे जैसे हमने क्रीम कलर से बनाया वैसे हम यहां तक इसे भी बना लेंगे तो देखिए हमने यहां तक बुन लिया अब हम यह दो लूप बाकिये दोनों लूप में भी बुन लेंगे अब ये लास्ट वाला लूप है ये वाला इसमें भी दो डॉबल क्रोसिया बुन लेंगे अब हम इसको थोड़ा बड़ा करके छोड़ देंगे तो देखिए यहां पेस ये वाले क्रीम कलर से हमने यहां से स्टाट किया बुनना दो डो डोबल क्रोसिया तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा बारा बनाया हमने यानि कि टोटल 24 डोबल क्रोसिया बना है इसके उपर हर लूप में दो डो बनाना है हमें अब फिर हम इस वाले धागे से बनाएंगे परपल कलर वाले से सेम वाईसे ही दो डोबल क्रोसिया बनाते जाना है सारे लूप में हमें दो डोबल क्रोसिया बनाते जाना है तो इस वाले जो हम परपल वाला ये बना रहे हैं तो हम यहां से जो हमने यह स्टार्ट किया था दो दो डबल क्रोसिया बनाना यहां से गिंती करेंगे हम काउंट करेंगे एक दो तीन चार चार हमने पहले से बनाया और अभी हम यहां से बनाना शुरू कर रहे हैं तो हम यहां से किंती करते हुए 19 बार 2-2 डबल क्रोसिया बनाएंगे तो देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 बार हो गया इसे हम 19 दफ़ा बनेंगे यानि कि 38 डबल क्रोसिया कम्प्लीट करना है हमें ऐसे ही सारे डबल क्रोसिया के उपर हमें सारे लुप में 2-2 डबल क्रोसिया बुनते आना है हम 19 बार बनाएंगे 2-2 डबल क्रोसिया बहुत ही असान है बनाना फ्रेंड्स अगर आपको कहीं भी कोई भी बनाने में दिक्कत आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते है अब हम इसे गिंती कर लेते हैं कि हमारा 19 बार हुआ है कि नहीं तो हम जहां से हमने 2-2 डबल क्रोसिया बनाना शुरू किया है एक लुप में वहीं से गिंती करना है इसे हम नहीं काउंट करेंगे जो हमने ये स्टार्ट किया है तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यारह, बारह, तेरह, चोदह, पंदरह, सोलह सोलह बार हुआ है हमारा, ये सत्रा फिर अठारा और ये उननिस उननिस डबल क्रोसिया कंप्लीट हो गया हमारा दो, दो बार बनाके ये देखिए तो हम यहाँ पे क्या करेंगे अगले वाले फंदे में एक डबल क्रोसिया बनाएंगे फिर उसके अगले वाले फंदे में हाफ डबल क्रोसिया बनाएंगे तो इन तीनो फंदों को एक साथ उतार लेंगे तो ये हाफ डबल क्रोसिया हो जाएगा फिर अगले वाले फंदे में सिंगल क्रोसिया बनाएंगे उस से अगले वाले फंदे में एक स्लिप एस्टिच लगा लेंगे और इस धागे को हमें यहीं पे कट कर लेना है तो ये धागे को कट कर लिया हमने ये हो गया इस तरीके से अब हम क्रीम कलर वाला धागा उठाएंगे और यहाँ पे तीन बार और हम दो-दो डबल क्रोसिया बुन लेंगे पहला फिर दूसरा दूसरे में भी दो बुनेंगे और ये तीसरा तीन बार बुन लिया हमने तो यहाँ पे हम क्रीम कलर वाले से भी पंदरा बार बनाना है हमें दो-दो डबल क्रोसिया काउंट कर लेंगे कितना हुआ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा पंदरा बार बना लिया हमने अब हम इस धागे को कट कर लेंगे और सेम यहीं पैटन हम फिर से बुनेंगे फिर से हम क्रीम कलर वला उन लेंगे और जैसे हमने मैजिक रिंग बनाई थी वैसे हम इस तरीके से एक रिंग बनाएंगे और एक चैन बुनेंगे फिर एक सिंगल क्रोसिया बुनेंगे फिर एक half double crochet बनेंगे इसी रिंग के अंदर फिर दो double crochet बना लेंगे जैसे हमने पहला बनाया सेम वह यही पैटरन हमें अप्लाई करना है परपल कलर वाले उन में एक note लगा लेंगे और इसी रिंग के अंदर सेम यही वाला पैटरन बुन लेंगे तो हम इस तरीके से इसमें धागे को जोड लेंगे और ये बनाएंगे सिंगल करोसिया सबसे पहले उसके बाद हाफ डबल करोसिया तीनों फंदों को एक साथ उतारेंगे तो हाफ डबल करोसिया हो जाएगा और फिर दो डबल करोसिया बना लेंगे यह दो डबल करोसिया यह हो गया अब जैसे हमने रिंग को ऐसे खींच लिया था इस धागे को पकड़ेंगे और इसको हम इस तरीके से खींच लेंगे तो यह हमारी रिंग बन जाएगी यह रिंग हो गई हमारी अब हम क्या करेंगे यह जो इसके उपर हमारा यह जो चार लुप दिख रहा है एक दो तीन चार इन चारों लुप में हम दो डबल करोसिया बना लेंगे जैसे हमने पहले बनाया जैसे हमने इसको बनाया सेम यही तरीके से हम इसे बना लेंगे हमें सिर्फ यह जो हमने 15 बार बनाया है क्रीम कलर से तो हमें परपल वाले से भी 15 बार बनाना है 19 बार नहीं बनाना है यह सिर्फ हमें स्टार्टिंग में 19 बार बनाएंगे और लास्ट वाला हमारा पैटन 19 बार बनेगा तो देखिए इसे हमें इस तरीके से सेम इसी पैटन से हमें कम्प्लीट कर लेना है ये जो हमने पैटन बनाया है सेम यही पैटन बस हमें ये वाला ये जो हमने 15 रखा है तो हमें इसे भी 15 ही रखना है ये एक्स्ट्रा नहीं बुनना है तो देखिए हमने ये दोनों को हमने बराबर बराबर बुन लिया है ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा पंदरा लुप के उपर हमने दो-दो डबल क्रोसिया बनाया है तो हमने परपल वाले से भी 15 लुप के उपर 15 डबल क्रोसिया बना लिया है देखिए एक, दो, यहां से हम काउंट करेंगे जहां से हमने बनाया है दो-दो डबल क्रोसिया एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा इतना ही हमें बनना है यह सिर्फ हम स्टार्ट करेंगे स्टार्टिंग में एक ऐसा बनेंगे हम और फिर हम एंडिंग में एक लगाने के लिए ऐसा बनेंगे दोनों साइड हमारा ये दो ऐसा लगेगा एक एक तो ये देखिए इस तरीके से हमने बुन रिया अब हमें इसको जोड़ना है तो चलिए मैं आपको जोड़ के बताते हूं कैसे जोड़ना है तो यहाँ पे हम परपल वाले धागे को कट कर लेंगे इस तरीके से करके इसे हम कट कर लेते हैं यह हो गया अब ये क्रीम कलर वाले धागे को भी हम कट करेंगे तो इसे हम थोड़ा सा बढ़ा करके इसे इतना पर हम इसे भी कट कर लेंगे अब हम क्या करेंगे यहाँ पर हमें इस तरीके से इसे जोड़ना है ये देखिए दोनों इस तरीके से मिलना चाहिए ये वाला ऐसे रखेंगे और हम जोड लेंगे तो हम क्या करेंगे ये वाला धागे को हम यहाँ पे बांद लेंगे क्रीम कलर का यहां पे हमने जो डबल क्रोसिया बनाए हैं इस लूप में हम इसे बान लेंगे और इस धागे को हम इस लूप में बान लेंगे तो चलिए मैं आपको बांद के दिखाती हूँ हम इधर पीछे से ऐसे धागे को एक रोसिया पास करेंगे इस वाले क्रीम कलर वाला जो हमारा ये लूप है इसी लूप में और इस धागे को हम पीछे की तरब से ऐसे खेच लेंगे इधर ऐसे यह देखिए यहां पर यह हो गया इस तरीके से सीधे साइट से ही ऐसे रहेगा हमारा यह जो धागा दीख रहा है हमारा इस धागे को भी हम यह वाला जो है मारा फंदा है यह वाला फंदा इस फंदे को हम इस तरीके से पीछे से करोसिया पास करेंगे और इस धागे को हम इस तरीके से खीच लेंगे और इधर से ऐसे गाट लगा लेंगे अच्छे से तो देखिए ये पीछे का साइट है हमारा और ये आगे का साइट ये जुड़ गया और अच्छी तरीके से आप यहां गाण लगा ले और इस धागे को इसी में अच्छे से फिनिस कर दे देखे इस तरीके से ये कहीं से कुछ नजर नहीं आ रहा है तो देखिए यह हमारा बन गया इसी तरीके से हमें जितना बड़ा हमें तोरन पट्टी बनाना है हम इसी तरीके से यह जो हमने बनाया नेक्स्ट वाल अपार्ट इसी तरीके से हमें बनाते जाना है और इसमें हम जोडते जाएंगे हमें 15-15 वार दो दो डोबल क्रोसिया इस तरीके से बुन लेना है और फिर ऐसे यहां रखके जोड लेना है देखिए इसी तरीके से मैं जोडते गई हूँ और बनाते गई हूँ इसी तरीके से आप जितना बड़ा तोरन पट्टी बनाना चाहते हैं बना सकते हैं तो चलिए इसे complete कर लेते हैं तो देखिए friends तोरन पट्टी बना के हमने complete कर लिया हमें दोनों साइड इस तरीके से एक एक लगाना है और बीच में ये 15 पंद्रा वाला जो हमने बनाया था ये 15 पंद्रा डबल क्रोसिया बना के दोनों का और हमें joint करते जाना है इसी तरीके से हम जितना बड़ा तोरन पट्टी बनाना चाहें बना सकते हैं दोनों साइड हमारा इस तरीके का जो हमने 19 डबल क्रोसिया बना के ये बनाया है इसी तरीके से हमें दोनों साइड लगा लेना है और ये हमारी तोरन पट्टी complete है फ्रेंट्स आपको ये हमारी तोरण पटी की डिजाइन कैसी लगी आप कमेंट करके जरूर बताएगा और वीडियो को लाइक किजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिएगा मैं ऐसी ही प्यारी प्यारी डिजाइन्स आप सभी के साथ सेयर करूँगी तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबा, have a nice day